<clears throat> सो विशेष करके कृष्ण के रास तो सभी जानते हैं, रास बिहारी के भवन में बैठे हैं, रास करने वाला तो है ही है, तभी तो नाम रास बिहारी पड़ा कि नहीं। जो रास विहार, रास में विहार करते हैं तभी नाम उनका, किसका साथ में रास विहार करते हैं? राधा जी के साथ में, इसलिए राधा रास बिहारी। बाजू में ललिता विशाखा भी है, आप लोग भी सब है। तो श्री श्री राधा रास बिहारी जी ये तो प्रसिद्ध है, लेकिन बलराम जी भी रास बिहारी नो, कोई नहीं सुना जाना। ये कहाँ कहीं देखा फोटो में भी कहीं ऐसे नहीं आता। तो आज के ये वासंती रास तिथि में, रास पूर्णिमा तिथि में कृष्ण जब थे वृंदावन में तो बसंत रास किए थे, लेकिन अब कृष्ण नहीं थे कि बलराम भी नहीं थे। तब ऐसे एक समय आया था वसंत रास रजनी, उसमें श्री बलराम जी का रासलीला भी हुआ था। ये भी भागवत में वर्णन है। श्रीमद् भागवत महापुराण के आई थिंक 65 चैप्टर में बलराम जी के ब्रज आगमन का वर्णन प्राप्त होता है। आपको सब पता है, बलराम जी तो जन्म ही हुए थे वृंदावन में, ओरिजिनल उनका लोकल आईडी है, उनका वहीं का आईडी है। कृष्ण तो ट्रांसफर हुए थे, वो तो उनका परमानेंट आईडी यहाँ का नहीं है। तो जो भी हो, 11 साल ब्रज में रहने के बाद कंस मामा का वीआईपी पास आया, उनका गाड़ी ही आया, उनका ड्राइवर ही आया, मंत्री आया, तो ले गए उनको। फेस्टिवल था, रॉयल फेस्टिवल। फेस्टिवल देखने के लिए गए, फेस्टिवल होने से पहले मामा जी के आउट हो गए। जो फेस्टिवल कर रहे थे उनका आउट हो गया, फेस्टिवल क्या होगा, है कि नहीं? तो वही फेस्टिविटी हो गया। धनुर्यज्ञ का मुख्य कारण था, सबसे पहले दिन ही देखते देखते धनुष तोड़ दिए। कंस ने बोला धनुर्यज्ञ क्या करो, धनु रहा ही नहीं, धनुष टूट गया। बोले नहीं टूटा नहीं, तोड़ दिया गया। टूट कैसे गया, <laughs> इतनी भारी था, वो तोड़ दिए दोनों बालक। अब क्या क्या किया था उसको तो बहुत भारी वर्णन है। लेकिन कंस ने सेकंड स्टेप लिया, चाणूर मुष्टिकवादी लगा कर, लेकिन जो होना था हुआ। मामा जी आउट हो गए, नाना जी आ गए पिक्चर। मामा जी गए तो कौन आए? नाना जी आए। अरे वो तो महाभारत युद्ध में तो दोनों पक्ष मिल करके 18 अक्षौहिणी सेना इकट्ठा हुए थे। नाना जी तो एक एक बार में 21 अक्षौहिणी सेना लाते थे, उससे ज्यादा।
वो उनका संकल्प किए थे दोनों बेटी के सामने, बोले बेटी चिंता मत कर, मैं इंडिया में आपसे मथुरा वृंदावन के नाम निशान उड़ा दूंगा, गूगल में सर्च मारने से भी नहीं आएगा, बिल्कुल उड़ा दूंगा। वो यही प्रयास किए थे। सत्रह बार इतने भारी सेना लेकर के आया, भगवान ने अंततः रण छोड़ रूप धारण किए, भाग गए रण छोड़ करके। वही हंसने लगा, अरे रुक रुक, रण छोड़ के भाग जाता है, क्षत्रिय है, लेकिन ये नहीं सोचा कि सत्रह बार तेरे निचोड़े तुझे, तभी नहीं सोच रहा था। एक बार भाग क्यों गए, गए सही, रण छोड़ होकर के पूजा पाते हैं। डाकोर में आज भी रण छोड़ रहा है कि जय हो कहते हैं। चले गए, बलराम जी साथ में गए थे, द्वारका चले गए, मथुरा छोड़ के द्वारका गए। उसके पहले मथुरा वासियों को द्वारका भेज दिए थे, ऑनलाइन ट्रांसफर कर दिए थे, वो ऑफलाइन नहीं गए थे। मथुरा वासी जितने थे जादव, जदुवंशी जादव, वो सब ऑनलाइन गए थे द्वारका, और बाकी स्वयं ऑफलाइन गए और वहां जा करके शादीशुदा किए और वर्षों रह गए द्वारिकाधीश होकर के। यहाँ तो जब ब्रज से मथुरा गए थे तभी ब्रज के हाल इतना खराब था, रो रहे थे गोप गोपियां, बड़ा दुरावस्था था। और मथुरा तो फिर भी आउट ऑफ रीच नहीं था, जब भी चाहे एक घंटा में पहुंच सकते थे, जमुना पारी था और क्या। लेकिन लो वहां से उठ करके कहाँ पहुंच गए, द्वारिका, समुद्र तट पर, पश्चिम तट, ए इतने दूर। तभी स्मार्टफोन भी नहीं था, कोई नेटवर्क जन्म में नहीं थे, इतने किलो वहां जाकर रहे तो कितने विरह दशा था। तो क्योंकि वहां गृहस्थ धर्म अपनाए, पत्नी परिवार और दुनिया भर का राजाधिराज द्वारिकाधीश की जय हो, वहां टाट बाट में रहे। फिर कभी कभी याद आता था, लेकिन एक ऐसे घटना हुआ था ब्रज में, वो भी अद्भुत था, कैसे हो सकता है, जहां श्री बलराम जी उपस्थित थे, प्रोटेक्शन में इंचार्ज है, सिक्योरिटी इंचार्ज वही थे, वो रहते रहते सिक्योरिटी का देखभाल करते करते भगवान श्री कृष्ण के एक बेटा था, रुक्मिणी जी का पुत्र था, जिनका नाम था प्रद्युम्न, गायब हो गया बेडरूम से, बेडरूम से ही गायब हो गया। लो, पता नहीं कर पाए, सीसीटीवी वगैरह सब लगा होगा, ऐसा नहीं कि आजकल हम लगाते हैं, लेकिन उसमें भी नहीं आया, टीवी ऑन था फिर भी नहीं पकड़ में आया, बेडरूम से गायब हो गया। उनके मां थी बेड में, बेटा सद्य जात शिशु गायब।
अब होश हवास में उनको पता नहीं चला। पता लगाने के लिए खूब प्रयास किया गया और उसका नेतृत्व में श्री बलराम जी थे। ऐसे उनका है लीला है, वो सर्वज्ञ शिरोमणि, उनको क्या पता नहीं। जो भी 16 साल के बाद में स्वयं प्रद्युम्न जी आए और अकेले नहीं आए थे, साथ में मैडम भी आई। अब उनका रिसेप्शन हुआ, मैरिज तो हो चुका था, अब क्या करना था, रिसेप्शन ही होगा। <laughs> बड़े भोज भंडारा हुआ, इतने बड़े बलराम जी इतने खुश हुए क्योंकि 16 साल के बाद में प्रद्युम्न जो अंतर्धान हो गए थे बेडरूम से, आज आए इतने बड़े होकर के, छोटे से बच्चे थे, गए थे, अभी इतने बड़े होकर शादीशुदा करके आए, तो ग्रांड रिसेप्शन हुआ। बलराम जी के सब दूर दूर तक उनके सगे संबंधी सौहार्दों की याद आया। अब उनके लिस्ट में ब्रज का भी याद आया, क्योंकि जन्मस्थान है ना, याद आया। याद आते ही बलराम जी अपने आप को संभाल ना पाए। लिस्ट बना रहे थे, उनको उनको बुलाना है, उनको बुलाना है। बोले कन्नू, ना क्या भाई साहब, ना देख तुम्हारा याद नहीं आता, जब से आए तब गए भी नहीं, जाना चाहिए कि नहीं, कितने दुख होता होगा। कृष्ण ने बलराम को बोले भैया बात मत करो उनके बारे में, ऐसे मेरे से संभला नहीं जाता, ऐसे कैसे एडजस्ट करके रुका हूं आप फिर ना, क्यों नहीं जाता कभी ना भैया, आप मुझे बोलते मैं जाऊं कि आप नहीं जानते, मैं जाऊं तो क्यों वापस आ सकूं, इतने सारे पत्नियां हैं, ब्रज जाने से मैं वापस आ ही नहीं सकता हूं, वो संभव ही नहीं है कि वो जा करके इस दुर्दशा को देख करके उनको तृप्ति करूं और फिर वापस आ सकूं, इट्स नॉट पॉसिबल. इसलिए मैं चिट्ठी भेजा था उद्धव के हाथ में ना। उद्धव जी प्रतिज्ञा करके आए, मैं जाकर भेजता हूं सार को, वो सार गए नहीं। उद्धव जी कान पकड़ कर बैठे, मैं, मैं कभी नहीं जाऊंगा फिर दोबारा, मुंह देखा नहीं जाऊं थोड़ी, इतने प्रतिज्ञा कि आप जा नहीं रहे। तो भगवान ने बोले भाई साहब आप ही जाके हो आइए, मैं तो नहीं जा सकता, बहुत ही दयनीय स्थिति, बहुत याद आ रहा है। दोनों भाई रोने रोने लगे पकड़ कर एक दूसरे को, रो रो के बोले भैया ठीक है, रिसेप्शन हो गया आज तो, आप निकलिए, आप जाइए।
अब यही मार्च अप्रैल का महीना था, बसंत ऋतु था। बलराम जी फाइनली डिसाइड किए, बोले ओके तू नहीं जाता मैं जा रहा हूँ। यही प्रमाणित होता है कृष्ण और बलराम में कोई अंतर नहीं है, केवल रंग मात्र भेद। ये ब्लू सी वाइट, वो पीले पहनते नहीं, वो नीले पहनते, अदरवाइज सेम पर्सनालिटी। दोनों दोनों को अच्छी तरह से जानते हैं, एक ही तो है। तो इसलिए मैं नहीं जा पाया तो आप ही जाओ। तो बलराम जी तैयार हुए, बोले ठीक है मैं जा रहा हूँ ऑन बिहाफ ऑफ यू. ऐसे मैं तो जाऊंगा मेरे ओर से, लेकिन on behalf of you specially मैं जाऊंगा, क्योंकि पूरे ब्रज आपके विरह वेदना से संतप्त है, तो उनको सांत्वना प्रदान करने के लिए मैं आपकी ओर से जा रहा हूं। अब ये कोई उद्धव नहीं है कि लेटर देकर भेज दें भगवान ने, नहीं, उनको लेटर फेटर का जरूरत नहीं, वो तो हो ही हो ही, वो कोई अलग थोड़ी ना है, सभी जानते हैं इस बात को ब्रजवासी। तो बलराम जी जाने के लिए तैयार हुए। कृष्ण ने बलराम जी का हाथ पकड़ पकड़ करके रो रो करके सारे की याद किए। पापा को बोलना ये बात, ऐसे ये चीज गिफ्ट में देना उनको, मैया को ये बात कहना, ऐसे देना, पूरे ब्रजवासियों का एक एक करके नाम पकड़ करके उनको क्या मैसेज देना है, उनको क्या गिफ्ट देना है, पूरा गाड़ी में लोड किए, तालध्वज रथ में सारे व्यवस्था किए। बलराम जी बोले मैं तो क्या, मैं तो अपने ओर जा रहा हूं, लेकिन ये इतने गिफ्ट आइटम दे दिया, उसी को देते देते मेरा टाइम पूरा लोडेड करके भगवान ने दिए, बहुत कुछ दे दे करके लास्ट तक रोते रोते विदाई दिए, भैया जाओ, सबको दे करके सारे काम ठीक से सांत्वना दे करके आना, संतुष्टि करके। बलराम जी बोले ओके let me गो। तो बलराम जी ने ब्रज यात्रा में निकले। ब्रज की यात्रा ही कुछ ऐसे होता है, आप कहीं कभी कभी वृंदावन जाने के लिए टूर करो तो पता चलता, बाकी सब भूल जाते हैं, बाकी सब भूल जाएं, केवल ब्रज ही याद रहे। ये है ब्रज यात्रा की पहचान। ब्रज को जब यात्रा निकलता है तब और कोई कुछ याद नहीं रहता। बलराम जी भूल गए द्वारका फरका दुनिया कुछ नहीं पता था हमको, केवल ब्रज की यादाश्त में तालध्वज रथ निकला। श्री बलराम जी एक एक पग बलराम जी के रथ आगे बढ़ रहा है, बलराम जी के उत्साह और उत्कंठा ततोत वृद्धि हो रहा है, बढ़ते चला जा रहा है। आहा, कैसे होंगे पिताजी, कैसे होंगे मैया, कैसे होंगे। उनके डबल मैया है, एक रोहिणी जी एक जसोदा जी, दोनों को ही मानते थे, कृष्ण के भी उनके भी, दोनों सेम थे। पिता तो एक थे, माँ सगे दो माँ थे।
और बलराम जी तो प्रूव्ड है भागवत में कि, कि दो माँ के बेटा है। परीक्षित जी प्रश्न पूछे थे, बोले गुरुजी ये कैसे हो सकता है? ये तो संभव है एक माँ के दो बेटे हो सकते हैं, लेकिन दो माँ के एक बेटे एक साथ में बिना शरीर ट्रांसफर किए हुए दो माँ के एक बेटे कैसे? बोले केवल संभव है श्री बलराम जी में, और तो कोई स्वप्न में सोच नहीं सकता। How can it possible, दो माँ के एक बेटे के एक साथ में हो कैसे सकता है? ये बोलता है कि मेरे पुत्र, बोलते मेरे ही पुत्र है, लड़का है कि दोनों माँ के और जात पुत्र, वो श्री बलराम है तो पहले से ही प्रूव्ड है। तो जाते हैं बलराम जी ब्रज के भाव से बिल्कुल विभावित हैं, और वो इतने ब्रज रस में विभावित है, उनके गाड़ी उनके सब कुछ बिल्कुल एकाग्र ब्रज की ओर बढ़ रहे हैं, बड़े शीघ्रता से बढ़ रहे हैं। ब्रज के आसपास पहुंचे, पहुंचने से पहले संपूर्ण ब्रजमंडल में शुभ शकुन दिखाई देने लगा। सभी प्राणियों में गुड ओमेन्स, समझते ना, जैसे पुरुषों का राइट साइड फड़कना, स्त्रियों के बाएं साइड फड़कना, ऐसे और नाना प्रकार के चिन्ह होता है, शुभ शकुन ये होने लगा। सब बोले क्या होने वाला है, हमारा तो दुख केवल एक ही है और कोई दुख है ही नहीं हमारा। क्या दुख है? कृष्ण के विरह। तो क्या कृष्ण आ रहे हैं क्या? कृष्ण के साथ मुलाकात होगा क्या? जय श्री श्री राधा रास बिहारी भगवान। यही आशा बोले इससे शुभ सूचना क्यों प्राप्त होता है? अब जो चिड़िया बहुत दूर से उड़ते हुए देख सकते हैं, गोवर्धन के ऊपर में जो बड़े बड़े वृक्ष राजी हैं वो देख सकते हैं, और यहाँ के जो गाय बैल सब वो गोवर्धन की चोटी पर चल रहे थे वो देख लिए। क्या देख लिए ना, दूर से ताल चिन्ह से युक्त पताका फरफर उड़ रहा है, वो गाड़ी आ रहा है, ताल ध्वज रथ आ रहा है, दूर से देख लिए। ओ हो हो, ये तो सबके सुपरिचित रथ था। क्योंकि बता ना, वो ओरिजिनल आधार कार्ड तो उनका वही था, कृष्ण के तो भले <laughs> ट्रांसफर हुए थे, लेकिन इसलिए संपूर्ण ब्रजवासी बलराम जी को अपना नेता मानते थे। बोले यहीं के लोकाल ये हैं और हमारे नेता है, और वो भद्र थे। कृष्ण तो बड़े चंचल थे, और चंचल थे, उनका तो रिकॉर्ड ही है, चोरी नारी करना है तो सब करते, लेकिन बल बलराम होते हुए, संपूर्ण बलशाली होते हुए भद्र थे, बलभद्र, वेरी जेंटलमैन, सबके सुख दुख सुनते थे, सबको हेल्प करते थे। इसीलिए पूरे ब्रज मंडल में सारे प्राणी मात्र में उनको अपना हृदय ईश्वर मानते थे।
गोप गोपियां, गोपी लोग भी अच्छी तरह से जानती थी। क्या जानती थी? राधा समेत गोपी लोग जानती थी कि ये जो कृष्ण विरह के दुख में हम तड़प रहे हैं, उनको समझाने के लिए वृंदा और पूर्णमासी देवी राधा जी के पास पढ़ करके दिन रात समझा रहे थे। बोले सखी ये आप समझ लो, कृष्ण आपसे अलग हो ही नहीं सकते हैं, कृष्ण कोई बाहर नहीं गए, वो उनका प्रमीज है। वृंदावनं परित्यज्य पाद एकं न गच्छति न गच्छामि, मैं नहीं जाता वृंदावन छोड़कर, आप क्यों न है ही नहीं। बोले अगर कृष्ण चाहे प्रयास करके भी आपसे अलग हो ही नहीं सकते, not possible for him, it's challenged, फिर भी अब क्यों दुख कर रहे हो? ये बात राधा रानी को अच्छी तरह से पता था कि श्री रास बिहारी श्री श्याम सुंदर कितने प्रयास करने भी मेरे से अलग हो ही नहीं सकते, मेरे से दूर हो ही नहीं सकते, तो फिर विरह दशा में इतने तड़प क्यों रहा है? राधा रानी जी विरह इतने तीव्र था, कहते हैं कि जब उद्धव ने ले गया था उससे और वापस घर में नहीं गए, उसी कुंज में लेट गए थे। इतने हाई टेम्परेचर उनका हो चुका था, इलेक्ट्रिसिटी तो था नहीं, तो सखियां आकर के कमल के पत्ता ठंडा होता ना, कमल के फूल आकर के वहीं बिछाते थे, उसी में हवा करते थे थोड़ा उनको ताप विमोचन करने के लिए। लेकिन वो कमल का पत्ता बिछाते थे पानी डाल करके, उसमें लेटते ही कुछ मिनट में वो जल करके राख हो जाता था। इतने हाई टेम्परेचर था राधा रानी के, इतने तप्त थी, तड़प रही थी विरह ताप में। अब इस प्रकार से तड़पी रही थी, भगवान को, भगवान ने मथुरा से एक लेटर भेजे। उद्धव था कैरियर, उनको कहा बोलकर बोले, बोले कि पहले तो मम्मी पापा से मिलना, उनके बताना, फिर लेटर तो उनको देना। मम्मी पापा से केवल मिलना पहले जा करके, लेकिन लेटर किस लिए है? पर्टिकुलरली जिनका टू श्रीमती जो उनके लिखा था उनके लिए देना, लेटर किसी के पास नहीं दिखाना, ये बिल्कुल सीक्रेट लेटर है, उनको देना। और बाकी सबसे मिल माल करके वहां पहुंचना। इमीडिएटली तो वहां पहुंच नहीं पाओगे, पहले नंद भवन में जाना, पिताजी से मिलना, माताजी से मिलना, बाकी लोग से मिलना, इसका फिर टाइम लेकर वहां पहुंच करके वहां डिलीवरी करना लेटर। उद्धव जी सब कर कार करके वहां जब पहुंचे, लेटर डिलीवरी करने के लिए प्रयास किए, दिए भी लेटर, लेकिन वो लोग तो होश हवास में नहीं थे। राधा रानी तो प्रलाप करने लगी। उनका प्रलाप के कई फेज है। एक मधुमक्खी की देख करके उसी को लेटर करके मान करके दूध समझ कर क्या क्या बोलने लगी। जब होश में आया, उद्धव जी लेटर लेकर आए हैं, श्याम सुंदर का हस्ताक्षर है इसे उसके लेटर में।
तो लेटर को पकड़ कर राधारानी बोले कि उद्धव वापस आएगा ना, आजकल तो गोपीनाथ नहीं है, वो तो मथुरानाथ हो गए हैं। थे गोपीनाथ कभी, अभी तो मथुरानाथ है। मथुरानाथ के अभी आपके सखा हैं, इसलिए आपको भेजे हैं। उद्धव क्या बताओगे, तू जा करके लेटर मुझे डिलीवरी किया, स्थिति के बारे में बता दो, मैं तुझे बता देता हूँ, इतना ही बता देना, वो समझ जाएंगे। और इस समय इसको एक कवि ने एक पद में लिखे हैं, एक पद, उसका अर्थ इस प्रकार है। उद्धव कही बटी तुम सखांकु, कर कमलर कनिष्ठ मुद्रिका कंकण होइला भुजकु। उसमें हिंदी में बोलता हूँ, इसे राधा जी कहते हैं, उद्धव तू जाकर अपने सखा को बताना मेरी स्थिति क्या है। क्या बताना कि कर कमल लोटस हैंड, मेरे जो हाथ का था उसके कनिष्ठ ये छोटे अंगुली जो है उसमें एक फिंगर रिंग था, मुद्रिका था। उसका बारे में ऐसी हिस्ट्री है कि राधा रानी जब छोटी लाली थी, बरसाना से नंदगांव चली गई थी एक बार, ये पीली पोकर अगरा होने से पहले ही, इसीलिए तो पीली हुआ था। एक बार चली गई थी अपने, क्योंकि अपने भाई लोग तो हमेशा जाते थे सुदाम सीदाम, तो इसलिए एक दिन सुन करके वो भी चली गई। तो कृष्ण भी छोटे थे, लाला थे, वो भी लाली थी, दोनों मिले एक जबरदस्ती, वो बोले हम शादी करा दो करा दो। तो जसोदा मैया तो हाथ में पीला हल्दी लगा दी, सब कर दी, बोले हल्दी लगा दी, अभी रिंग सेरेमनी नहीं हुआ है। अरे हाँ मुद्री रिंग सेरेमनी करना है। तो कृष्ण अड़ गए, अब भी रिंग लाओ मुझे पहनाना है, अब भी रिंग मुझे पहनाना है, कंफर्म करना है, निर्बंध अभी करना है। अब कृष्ण के जिद बड़े हटीले थे, तो एक गोल्डन रिंग जिसमें डायमंड अगरा जड़ा करके रत्ना दिला करके दिए। बोले उनके, राधा रानी तो एक बार छोटी थी लाली, उनके साइज बनाकर लाए थे उसी हिसाब से, लेकिन वो बोले कि छोटी है करके जो बनाना वाला बना दिया, इतने छोटी था कि वो अंगुली में गया ही नहीं, जा नहीं रहा था। कृष्ण इसको ला करके बड़ी प्रयास कर रहे थे कि मिडिल फिंगर में चले जाए, अंगुली हिंदी पहनता ना, हो ही नहीं रहा था, यहां से आगे जा ही नहीं रहा था। हताश हो गए, बाएं दाएं दोनों हाथ में ट्रायल करके देखिए किसी में फिट नहीं बैठता, अभी जाएंगे फिर दोबारा बनाएंगे लाएंगे तब शाम हो तब तो आज ही नहीं हो पाएगा। कृष्ण बोले ना, अब सेकंड मुद्रिका बना के लाएंगे नाप के अनुसार, टाइम नहीं मेरे पास, इसी को पहनना पड़ेगा, पहनना है। वो राधा रानी की जबरदस्ती बोले पहनना ही पड़ेगा। जबरदस्ती हाथ के इस छोटी अंगुली में बहुत प्रेस करके उसको डाले, ब्लीडिंग हो रहा था, और राधा रानी इसको सहन की, क्योंकि श्री कृष्ण के प्रेम संतक इतने उत्साह से, इतने आग्रह से उन्होंने चाह करके खुशी होकर के अपने अपने श्री हस्त कमल से राधा रानी के छोटी अंगुली में जबरदस्ती फिटने पहना दिए, बिल्कुल छील गया उनके ऊपर की चमड़ा। राधा रानी उसको कभी नहीं निकालना चाहती थी, बोले अंगुली कटे भले नहीं निकालूंगी, क्योंकि श्री कृष्ण स्वयं इतने प्रेम से, इतने आग्रह से मुझे पहना दिए थे इस मुद्रिका को, मैं कैसे छोड़ू उसको। उसको हमेशा रखती थी अपने साथ में। लेकिन आज इतनी दुबली पतली हो गई, कृष्ण मथुरा चले गए, इस विरह दशा में इतने खाना पीना छोड़कर ये चिंता में दुबली पतली हो गई कि ये जो वहां ढीला हो गया, वो टिकता नहीं, गिर जाता है, लिटिल फिंगर से फिट नहीं बैठता। तो बोले चलो वहां छोड़ूंगा थोड़ी तुझे, ये नेक्स्ट फिंगर में दिए, लिटिल फिंगर के बाजू में जो फिंगर उसमें पहना है। दोपहर तक इससे भी ढीला हो गया, <laughs> इतने फास्ट ढीले होते, यहां से निकल गया। पहना है दूसरे दिन सुबह इस फिंगर भी इसमें डाले दोपहर के बाद, तो वो भी सूख गया, ढीला हो गया, उसमें निकला। दूसरे दिन इसमें डाले, वो तो पहले ही छोटा था, मिडिल फिंगर सबसे बड़ा होता है, तब भले क्या करूं, वो वृद्धांगुष्ठ में डाले, इसी में कोई फिंगर पहनते नहीं कभी कोई। राधा ने बोले इसमें पहने, ये थोड़े मोटा है सबसे तगड़ा, उसी में डाले। अरे दो दिन के बाद उससे भी ढीला हो गया, निकल आया। राधा रानी उसको छोड़ना नहीं चाहती थी, कृष्ण के निजी संतक था, तो उसको उठा करके रिस्ट में पहनी, जैसे रिस्ट वॉच पहनते ना, लिटिल फिंगर के मुदी वो बढ़ा नहीं, वो सेम था, उसको कहाँ पहनी, अभी फिट हो गया यहाँ पर। जस्ट इमेजिन क्या उनका दशा हुआ होगा। लिटिल फिंगर में जो बहुत टाइट होता था उसको रिस्ट में पहन लेना कैसा, क्या दशा होगा। अभी रिस्ट में भी ढीला पड़ गया, यहां बनाए, अब तो आर्मलेट बना रखे हैं, कंकण होइला भुजकु। अभी वही लिटिल फिंगर में जो फिंगर में जो पहनने में मुश्किल होता था, आज वही मुद्रिका को राधा जी देखा, बोले उद्धव देख लो, सखा को जाके बताना मैं आर्मलेट बनाकर उसी को पहना हूं। ये आर्म है कि धागा है? यही से अद्भुत दशा थी। इस दशा में अब उद्धव जी आकर जो जो किए थे, जो गए थे किए थे, इस दशा को जब याद करते हैं कृष्ण, विह्वल होकर रो पड़ते हैं। सेम बलराम भी जानते हैं उनको, वो भी रोते हैं। दोनों भाई आउट लाउड रो रो करके विदा होकर आए थे। और जैसे मैं बोला कि तालध्वज रथ को देखने लगे दूर से, पहले बैल और पक्षियां और पेड़ दोनों से देखने लगे, आनंद के मारे बैल तो गर्जना की, जिसे बैल और सांड कभी खुशी होकर के गर्जना करता है, किसको आता है? गाय भल गौशाला में जाओ सुनना हो कैसे गर्जना करते हैं, ऐसे साउंड किए और पूरे ब्रज मंडल को पता चल गया हमारे प्रभु, हमारे नेता, हमारे मालिक आ रहे हैं। सजने लगी। अब कोई दुख थोड़ी है, अब तो आ ही रहे हैं, प्रभु जी आ रहे हैं। इतने खुश होने लगे। ब्रज के जितने बनानी थी लता पता वृक्ष आदि सब विरह के कारण झड़ गई थी, सूख गई थी, अभी सब पल्लवित होने लगी। इसलिए बसंत है, बसंत में पत्र पुष्प पल्लवित हो, नई लीव्स आता है सब में, है ना। सारे नए नए पत्ता आने लगा, फल फूल से भर गया। इतने खुश हो गए। नदियां की घाटी, पहाड़ की तलहटी, यहाँ पर तो इतने जैसे कोई प्रकृति माता ने अपने हाथ से रंगोली बनाई, ये पाउडर से नहीं, लाल पीला से, रत्न से रंगोली, हीरा नीला नीलम ये सबसे ऐसे सजावट की। पक्षियां मंडल बांध करके आवाज करके स्वागत गीत गा रहे हैं स्वागत करने के लिए। बैल आदि तो वहीं से भागे गोवर्धन चोटी से, बोला हम पहले जाए। बाई एयर चिड़िया, बाई रोड पशुएं दौड़ पड़े और पता चल गया सखाओं को। अब तालध्वज की दर्शन हुआ पताका की, वो घर घर नाद, उनके गाड़ी के साउंड, वो तो उनका अति सुपरिचित था। दौड़े, दाऊ आ रहा है, दाऊ आ रहा है करके दौड़े दौड़े, सब विकल हो गए। अब ब्रज के एंट्रेंस से पहले ही पहुंच गए थे, वहां सीमा से बाहर चले गए थे, पहुंचे। अब उनको देखकर बलराम जी कैसे गाड़ी में बैठ सकते हैं, कूदे, उनको उतरना नहीं पड़ा, जस्ट जंप्ड आउट, कूदे रथ से। कूदते ही सारे टूट पड़े, सारे गोप सखाएं उनको अंकमाल देना चाहते थे, आलिंगन करना चाहते थे, सारे गैया उनको चाट लेना चाहते थे, सारे पशु उनको सूंघ लेना चाहते थे, सारे चिड़िया उनके लिए क्या क्या शब्द बताने चाहते थे, भ्रमरगण उनके लिए गुंजान करना चाहते, सब मिल करके जितने हाई ग्रेड के वेलकमिंग सेरेमनी होना चाहिए सब करने लगे। सबको साथ में लिए हुए बलराम जी पद ब्रज में बल चप्पल पल वहीं उतार दिए थे, चले ब्रज के, क्योंकि ब्रज में कभी चप्पल नहीं पहने थे कृष्ण बलराम। चले, खबर तो बिजली की तरह पहुंच गए था। बच्चों ऐसे होते ही दौड़ते भागते, दाऊ आया, दाऊ आया, दाऊ आया। घर में जितने बाकी सारे बड़े लोग थे, प्रौढ़ आदमी, बूढ़े बूढ़ी और सब सब घर के स्त्रियां सब थे। दाऊ आया सुन करके सबके जीवन में नूतन प्राण संचार होने लगा, सब दौड़े। सचमुच श्री राधा रानी का मतलब इतनी जो विरह वेदना था कृष्ण के विरह में, उनको समझाते कि कृष्ण आपसे अलग हो ही नहीं सकते, तो क्यों उतना दुखी हो? तो राधा जी का कहना था, मैं कृष्ण दूर चले गए इसके लिए दुखी नहीं हूं, क्योंकि कृष्ण मेरे से दूर जा नहीं सकते, ये मुझे पता भी है, इस छलिया को मैं जानता हूं, लेकिन दुख मुझे इसलिए होता है कि कृष्ण नहीं है क्योंकि दाऊ नहीं है। दाऊ के अदर्शन के कारण कृष्ण विरह के बाधित होता है मुझे, क्योंकि दाऊ तो भद्र है, वो कभी ऐसे छलिया नहीं है, वो जाते नहीं। ही जेंटलमैन। आज वो दिखाई नहीं पड़ रहे, उनके दर्शन नहीं हो रहा है, तब तो फिर कृष्ण उनको छोड़कर रह ही नहीं सकता। जहां बलिया है वहीं कन्हैया है, ये ब्रज में सबको पता था। जन्म से लेकर के अंतिम लीला तक बलराम जी कभी कृष्ण का साथ नहीं छोड़े। ये कहो कृष्ण कभी बलराम के साथ नहीं छोड़े, हमेशा घुटरवन से लेकर के अप्रभास यात्रा पर्यंत हमेशा साथ में रहे थे। कृष्ण उनके अलावा टिकेंगे नहीं। ये ब्रजजन को अच्छी तरह से पता था कि हमारे ये छलनायक, ये दुष्ट चंचल बालक कृष्ण आपने मोहिनी माया के साथ कब कहां कब कहां कब क्या करे कोई भरोसा नहीं। अगर उनके श्री बलदेव बलभद्र अग्रज पास में रहे तो उनके माया समित हो जाएगा, वो चुपचाप रहता है पास में। हाँ, दाऊ जी है तब तो वो होगा आसपास में, कहीं यहां नहीं चलेगा। यही प्रमाण है कि बलराम है मतलब कृष्ण है। इसी बात सभी के हृदयंगम था ब्रज में, सभी को, लता पता पशु पक्षी गाय बछड़े सब जानते थे दाऊ जी है मतलब कन्हैया है, वो उनको छोड़कर जा ही नहीं सकता कहीं, चाहे गोष्ठ में हो, जमुना तट पर हो, चाहे घाट पर बाट पर घर में कहीं भी हो, दाऊ हैं तो वो होगा होगा हो, होकर ही रहेगा, कहाँ जाएगा। ये सबके बद्ध धारणा सब अच्छी तरह से समझते। तो दाऊ दिखाई नहीं पड़ रहा है, कृष्ण अगर आ भी जाए सामने खड़े भी हो जाए, बोलेंगे तेरे क्या भरोसा है, तू है कि कोई पिक्चर दिखा रहा है, शैडो है ना क्या है, मानेंगे नहीं। दाऊ दिख जाए तो सबका अंदर बद्ध धारणा हो जाए कि कन्हैया तो है, वो आ चुके हैं। इसलिए दाऊ के दर्शन ही मुख्य बात है। दाऊ अदर्शन के कारण सब दुखी थे, अब दाऊ जी आ गए, ब्रज में आ रहे हैं, आ ही गए, प्रवेश कर ही गए, तो इसलिए संपूर्ण ब्रजवासी गोप गोपी लता पता पशु पक्षी पेड़ पौधे सब इतने आनंदित हो गए। जब ब्रज में प्रवेश कर रहे थे, रास्ता पर फूल पत्ते बिछ गया, कोई बिछाए नहीं, तोड़ करके डाले नहीं, हमसे ऊपर से फेंक रहे हैं सारे, ऐसे नहीं किए। सारे पल्लवित पुष्प स्वयं चुने चुने सुगंधित पुष्प को प्रस्फुटित करके भगवान आ रहे हैं एडवांस, पूरी रास्ता बिछाने लगे, पेड़ पौधे बिछाने लगे, कोई व्यक्ति नहीं, कोई सखा नहीं। आगे आगे कीर्तन करते हुए पहले भ्रमरावली आपने गुंजन कीर्तन, वही जानते हैं क्या ताल कीर्तन है, भ्रमर, उसके पीछे बारी बारी के कई गायक, कोयल है, मयूर है, जो सब गाने कला में एक्सपर्ट है, जो पक्षियां, वो सब भी कई पार्टी कीर्तन का रिसेप्शन चल रहा है ना, ग्रांड रिसेप्शन करके चल रहे हैं। वो सबसे पीछे, उनके पीछे तो गाय बछड़े वो पूछ उठा करके हम्बा रडी करते हुए वो चलते हैं, उसके पीछे और गोप सखाएं हाथ पकड़ पकड़ कर चलते हैं। एक जूनियर गोप सखा था तोक, वो पकड़ लिया दादा के हाथ, बोले दादा कहाँ था इतने दिन तक, कहाँ था इतने दिन तक? सुना कि कई कोई द्वारका में कोई रहता है, कोई मुझे बता रहा था, पता नहीं द्वारका कहाँ बेचारे जानते, वहां कितने गाय होते हैं, ग्वाला ही तो है, वो क्या पूछेंगे। <laughs> कितने गाय होते हैं दादा, द्वारका जाकर रहते, इतने सारे गाय हैं क्या इधर? सबसे छोटे सखा तोक के पकड़ हुए बलराम जी उनके हाथ पकड़ बोले, तोक सच में आप जो पूछ रहे द्वारका के बारे में, वहां तो एक भी गाय नहीं है न, फिर न क्या कहूं, इस ब्रज के तुलना में वो तो महादरिद्र है। यहां जो गोधन है, गो संपत्ति है, यहां तो एक भी नहीं है, बाकी सब कुछ है। द्वारका ऐश्वर्य के प्राचुर्य है, लेकिन वहां दरिद्र है, क्योंकि यहां गोधन नहीं है। फिर क्यों जाता यहां, फिर क्यों जाता? बोले ये तो समुद्र के बीच में एक टापू है। समुद्र होता क्या है? बोले बहुत पानी रहता है। हाँ, जमुना में पानी क्या कम है क्या? तैरना है ना, वहां तैर सकता है, क्यों जाता है? मत जाना यहां, गाय नहीं, जमुना नहीं, वहां जाकर क्या करेगा? सचमुच जहां गाय नहीं, जहां जमुना नहीं, वहां जाकर करना ही क्या है। तो उनके साथ में बलराम जी जाते हैं, तो ब्रज से बड़े बड़े लोग तो आ गए, नंद बाबा आदि और जितने ऋषि मुनि ब्राह्मण वो भी सब आ गए। अब भगवान को रास्ता में वो लोग सब मिले, बलराम जी परफेक्ट मैनर्स जानने वाले हैं, उनसे सीखना है। सबसे पहले जा करके बड़ों की चरण वंदना किए, ब्राह्मणों की, ऋषियों की, शांडिल्य आदि मुनियों की, बड़े बूढ़ों का सबको वंदना करते जानते हैं किसी को कैसे मान देना है, किसी को देख करके, किसी को एक स्माइल दे करके, किसी को थोड़ा छू करके, किसी को गलवाई दे करके, किसी को पदवंदना करके, पैर स्पर्श करके, varieties of way of respect. यही हम इसी साइंस को हम सीखना होगा। सकले सम्मान करिते सकति देह नाथ यथायथ, यही आचार्य सिखाते हैं। गुरु से यही सीखना होगा, how to respect everybody as they deserve. Balram ji सम्मान देते हैं। आदि जीवाचार्य, समस्त जीवी का आचार्य सिखाते हैं प्रत्येक को कैसे किस प्रकार रिस्पेक्ट देना चाहिए। रिस्पेक्ट दिए। अब तो नंद बाबा आदि मैंने जिसको जैसे वो जानते हैं जिस प्रकार रिस्पेक्ट दिए। अब माँ जसमती का स्थिति कुछ दूसरा ही था। जसमती और रोहिणी जब उनके कान में पड़ा, वो तो बावली की तरह बैठी हुई थी। जब से कृष्ण मथुरा गए थे किचन एक्टिविटी नहीं हुआ था, मकड़ी के जाला लगा हुआ था, सब साफ ही नहीं हुआ था। क्यों कुकिंग करूं, किस लिए करूं, कनु नहीं है, दाऊ नहीं है, किस लिए करूं, बंद था। ना खाते थे, ना सोते थे, ना कुकिंग, कुछ नहीं करते थे, इस प्रकार दशा था। लेकिन आज वर्षों के बाद जब कान में पड़ा कि दाऊ आ रहे हैं तो कनु तो होगा ही उनके साथ, तो मैं बैठी रहूंगा। तुरंत उठ करके दौड़ पड़े, गेट पर जाकर बोला हाँ मैं जाऊंगा उनको लाने के लिए, अभी आएगा मैया माखन मांगेगा, मैं जानता हूं उसको फ्रेश माखन चाहिए, मैं जाऊंगा तो माखन कौन बनाएगा, किचन तभी साफ ही नहीं हुआ। दौड़ कर जाकर किचन साफ करने बैठते हैं। किचन साफ करते करते याद आता है और आना जाए उनको थोड़ा देखना चाहिए, फिर भाग जाते हैं, फिर दौड़ कर आते नहीं। ताजा दही घर में नहीं था, किसके पड़ोसी के घर से मंगा करके तुरंत मंथन करने लग जाती है, माखन निकालना है ताजा माखन, फिर निकालते निकाल फिर दौड़ कर आती है, तो आता नहीं गया, फिर अंदर, वो तो अंदर बाहर अंदर बाहर यहाँ खड़े, फिर दौड़ जाए, वो तो सचमुच पगली गई, इतनी त्वरा था। वो ऐसी अवस्था में सारे पूरे ब्रजमंडल की बड़े छोटे गाय बछड़े सभी के साथ लेकर के झुंड के साथ श्री दाऊ जी नंद भवन के आसपास आ गए। दोनों मैया के नजर में आ गया, दौड़ पड़े, हाथ में लगा हुआ है माखन दही छीटा पड़ा हुआ है, साफ नहीं, नहाए भी नहीं, नहा धोना बाहर में जाए, अब तो जल्दी माखन निकाले, बच्चा आएगा उसको दिलाना। इस अवस्था में दौड़ पड़े।
श्री दाऊ जी दोनों इस प्रेम मूर्ति माताओं को जिस प्रकार सम्मान किए वो तो वर्णना के योग्य नहीं है। वही जाने किस प्रकार बारी बारी के खींच करके छाती में लगाते थे। छाती से दोनों पयोधर से स्वत पय झर रहा था, दूध झरने लगा बिल्कुल होश पाइप की तरह। बख्य से और आंख से गंगा जमुना की तरह पानी बह रहा था। वहीं दुग्ध और पानी का अभिषेक हो गया रास्ते पर। गोद में ले गए, उठा करके चलना नहीं पड़ा। छोटे बच्चे जब गाय चरा कर आते हैं ना, तो मैया दोनों अपने बच्चे को उठा लेते हो, बहुत चल कर आया होगा, थक गया होगा, चल थोड़ा तर खिला देता हूँ, थोड़ा पैर मसाज कर दें। ऐसे गोद में उठा लिए। यद्यपि बलराम जी बहुत बड़े हो चुके थे, शादीशुदा हो चुका था, उनके पुत्र प्रपुत्र हो चुके थे, लेकिन फिर भी मैया के लिए तो वही कन्हैया दाऊ है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ा। गोद में उठाकर ले गए। यहां आसन नहीं, वही गोद में बैठाए बैठाए माखन ला करके मुख में खिलाए। बैठ करके प्लेट लगा दें, बैठ के खाओ, नो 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 नो, बच्चा को ऐसे थोड़ी खिलाते हैं। गोद में बैठा करके, लेटा करके अपने हाथ से मुंह से माखन खिलाए। ऐसे ट्रीटमेंट। बाकी सबको पता चला, सब दौड़ के आए थे, लेकिन सब जानते हैं कि सबसे बड़ा शेयर तो मम्मी का है, फिर पापा का। उनको थोड़ा टाइम देने दो, है अभी मिल लेंगे दोपहर को, दोपहर नहीं तो कल परसों तक मिल लेंगे। गए माता पिता के पास यथेष्ट रूप से उनको मिल करके, उनको प्रसन्न करके, सांत्वना दे करके बाहर निकले। बाकी लोगों से मिले, सखाओं से मिले, गाय बछड़ों से मिले। फाइनली लास्ट बैच में श्री राधिका आदि गोपीगण थे। उनको तो थोड़ा ज़्यादा टाइम चाहिए था, बोले हमें कम समय में काम नहीं चलेगा, हमको टाइम चाहिए। मैसेज भेज दिए थे उन्होंने, बोले दाऊ जी हमारे पास टाइम देना पड़ेगा, बहनों बता दीजिए कहाँ मिलेंगे, आपके घर में आएंगे ना, बीच में आप आएंगे, कहाँ आएंगे, चलो जहाँ प्लेस डिसाइड होता वहीं आ गए, मिले। यद्यपि नियम के अनुसार आप जानते हैं, हमारे लोकाचार है कि जेठ को नहीं मिलते हैं। जेठ समझते हैं ना, आपके पति के बड़े भाई, कोई स्त्री के पति हैं, पति के बड़े भाई, उसको क्या बोलते हैं? देड़ुसुर। हिंदी में तो देड़ुसुर नहीं कहते होंगे, जेठ कहते हैं। तो उनके सामने, पति के बड़े भाई के सामने वो नहीं जाएगा। यहाँ पे आजकल महाराष्ट्र में मानते कि नहीं बात? मानते हैं? मैं सोचता हूँ हिंदुस्तान में सब जगह मानते होंगे, नहीं? हाँ, घुटन में जाएंगे, उनके सामने नहीं जाएंगे, बहुत शर्म करेंगे। देड़ुसुरो भाई बहू संपर्क बोलते हैं। भाई के पत्नी और जेठ के सामने, देड़सुर के सामने नहीं जाएगा। और ये जितने गोपियां थे सब तो ये सबके जेठ लगेंगे, देड़सुर लगेंगे। बोले भाड़ में जाने दो नियम को यार, वो लोकाचार। अब फिर कब मिलेंगे, प्रणाम तो करेंगे, इतने वर्ष के बाद आए, यहाँ शर्म को रखने से थोड़ी काम थोड़ी चलेगा, हटाओ शर्म फरम को, चूल्हा में जाने दो। वो जाके प्रणाम करेंगे, उनका आशीर्वाद लेंगे, पूछेंगे भाई साहब के बारे में क्या है, भाई छोटू कहाँ है, आप आ गए हो कहाँ। तो सारे मिल करके जम करके बैठ गए। बलराम जी के श्री चरण वही अनंत शांति, अनंत आनंद, अनंत आश्वासन के आगार है। निताई पद कमल कोटि चंद्र सुशीतल, जे छाया जगत जुड़ाए। जगत को वेट करने वाले श्री निताई वही तो बलराम है, उन्हीं के पद कमल है। वो पद कमल में शर्म के मारे प्रणाम नहीं करेंगे तो गया तेरा काम। तो इसलिए शर्म को चूल्हा में जाने दो। सब जाके प्रणाम किए। बलराम जी सबको खुल करके आशीर्वाद दिए। आशीर्वाद देना तरीका भी उनको आता है, देख करके एक स्माइल में हाथ उठा करके बोल्ड आउट, सब खुश हो गए। वर्षों का हृदय वेदना को एक मिनट में टेक केयर कर दिए। सब शांत होकर बैठ गए। पूछे कैसे इधर उधर की बात, लेकिन असली बात फिर आ गया। अब इतने सारे कभी याद आता है कि नहीं? कभी याद आता ही नहीं। एक गोपी कहने लगा क्यों टाइम खराब कर रहे हो उनको पूछ करके उनके बारे में, वो तो आपके बारे में एक भी नहीं पूछते हैं, आपको भूल गए, आपको याद नहीं कर रहे हैं, आप क्यों उनको याद कर रहे हैं, हम कभी नहीं याद करेंगे, छोड़ो उनको, दूसरा बात करते हैं। सब कसम खाए हम कृष्ण के बारे में सोचेंगे नहीं, उनके बात पूछेंगे ही नहीं, वो हमको नहीं पूछते, हम क्यों पूछेंगे उनको। लेकिन यह मन की स्वभाव है, जहां जिसको विरोध करेगा ना वही जबरानी वही लगेगा, और कहीं जाएगा ही नहीं, और कहीं जाएगा ही नहीं। ये जानते हैं कि नहीं? ये मन महाराज का ही स्वभाव है।
जिस चीज से मन को जबरदस्ती हटाना चाहते, कभी ऐसा खतरनाक कभी नहीं करना। जबरदस्ती हटाएंगे तो हटेगा ही नहीं, वही हटी करके वही बैठेगा। दिन रात शयने स्वप्ने जागरण से नहीं हटेगा उनसे। क्यों उसको हटाते जबरदस्ती? राजी खुशी हो जाओ ऐसे। तो गोपियां ना चाहते थे जबरा जबरदस्त करके मन को न लगाए कृष्ण के साथ, उनके बारे में ना पूछे, इनके बारे में ना सोचे, इनके बारे में ना सुने, ना बोले, लेकिन करें तो करे क्या? कहते हैं जो समझ केवल कृष्ण ही कृष्ण, कृष्ण ही कृष्ण, कृष्ण के अलावा कुछ आता ही नहीं। परेशान हो गए। ऐसे इंटेंस कृष्ण का विरह आने लगा, फीलिंग आने लगा कि सब कृष्ण के अनुकरण करने लगे, कृष्णवत व्यवहार बोली सब करने लगे। बलराम जी नहीं समझेंगे और कौन समझेगा, इसलिए तो आए इनके हृदयेश्वर प्राणनाथ, इसलिए चुन करके भाई साहब को भेजे हैं। बोले मैं तो चंचल हूं, मेरा ब्रांडेड है, थोड़ा बहुत में मेरा बैड नेम है, लेकिन आपका बैड नेम हो ही नहीं सकता, हम दोनों सेम ही है, लेकिन इतना अंतर है कि आप भद्र है, मैं अभद्र हूं। इसलिए आप जाएंगे तो उनके प्राण की वेदना को, हृदय वेदना को आप अच्छे से समझेंगे, ट्रीटमेंट भी करेंगे, लेकिन मेरे से ज्यादा विश्वासजनक, क्योंकि आपको मानते हैं, respected, you are respected, I am not that respected. मुझे सब छलिया ठग और क्या क्या गाली देते हैं, लेकिन आपको कोई साहस नहीं करेगा गाली देने के लिए। नो, आपका ऐसा कभी नहीं हुआ। इसलिए बलराम को भेजा गया था। बलराम जी ने समय दिए, उनका अति तीव्र विरह वेदना, हृदय के समस्त ताप को केवल आपके संग से ही संपूर्ण रूप से दूर कर दिया, बिल्कुल सबको सुखी कर दिए। ये उनको आता है करना, यही उनके स्पेशलिटी। सब सुखी किए, सुखी किए। अभी पूर्णिमा का रात आ रहा है। नाग कन्यागण, बलराम जी के जो सेटअप गर्लफ्रेंड है वो है नाग कन्यागण। वो जब आए, उनको मैसेज मिला कि हमारे प्रभु जी बलराम बन करके ब्रज में आए, वो तुरंत निकले थे नागलोक से, लेकिन आके पहुंचते पहुंचते ही मथुरा जा चुके थे। बेचारे आके पहुंचे तब वो एब्सेंट। सबको पूछताछ किए, बोले पता नहीं कब आएंगे, क्या है। बड़ी दुख में मन मार कर अपेक्षा कर रहे थे। आप लोग तो कितने रास लीला किए हमारे लिए, तो तो उनके लिए बलराम जी तो गए ही थे। ओ नाग कन्यागण जितने गोपी थे, उनको साथ में लेकर के बलराम जी ने रास क्रीड़ा भी की, रासलीला की। दो महीना ब्रज में रहे भगवान ने, बलराम ने, मधु और माधव, चैत्र और वैशाख, ये दो महीना ब्रज में रहे। और विशेष करके आज के तिथि में <clears throat> बसंत पूर्णिमा, इस रजनी में एक बढ़िया जगह चुन करके ब्रजमंडल में वहां सारे अपने सेट ऑफ गोपियों को लेकर के वहां रास नृत्य किए, जो एक भगवान और भक्तों के बीच में सर्वोत्कृष्ट आह्लाद आनंददायी क्रीड़ा हो सकता है, दैट इज रास डांस। उसको हम अलग अलग, हमारा कंडम है इसलिए हमारा विचार अलग प्रकार होता है, लेकिन भगवान अपि रासलीला के वर्णन में सबसे पहले शुकदेव गोस्वामी ये शब्द यूज किए, भगवान अपि विश्वात्मा तांग रात्रि विक। ये भगवान है, हमारे जैसे मूढ़बद्ध जीव नहीं है। भगवान भी, भगवान अपि ता रात्रि, उस रात्रि जोग मायाम उपाश्रित। हम लोग तो माया माया की उपाश्रित है, माया माया के अधीन है, कब्जा में है, लेकिन भगवान जोग माया के आश्रय दे करके इस प्रकार के लीला किए थे। उस रास का विशेषता है, उसके तत्व कुछ और है। हम अभी कुछ दिन पहले दिल्ली द्वारका टेम्पल में कुछ सेशन उसके ऊपर लिया गया था, रास के तत्व क्या है रासलीला के, उसके ऊपर कुछ सेशन है, आप चाहे तो यूट्यूब में देख सकते हैं। तो ये महारसयुक्त रास लीला, उज्ज्वल रस, यहाँ कृष्णदास जी कहते हैं, हम्म, ब्रजे, ब्रज में केवल प्रचारित है, परे क्या भावे जहां ब्रजित प्रचार, सर्वोत्कृष्ट रस श्री रास। उसको बलराम जी ने वहां किए और क्रीड़ा किए, इवेंट को एग्जीक्यूट किए। वरुण जी को पता चला, बोला मेरा बेटी तो पीछे पड़ा है दाऊ जी के पास जाने के लिए। बोले यही चांस है, जल्दी जाओ जल्दी जाओ। उनको एड्रेस लोकेशन देकर भेज दी, बोले जाओ फटाफट। तो पता नहीं वरुण लोग से आई क्या गाड़ी लेकर आई उनको पता, लेकिन आ गई। बोले ऐसा नहीं, इमीडिएट अपन जा करके बहुत सारे कदम खंडी में लीला हो रहा है, कदम के पेड़ बहुत है, कदम गछ के कोटर से आप लिक्विड ही बन करके यहां निकलना, कादम्बरी, उसको बारुणी कहते हैं कि वरुण जी के बेटी, इसलिए नाम पड़ा बारुणी। बलराम जी के दो वाइफ है, एक रेवती, दूसरा वारुणी। तो वारुणी लिक्विड फॉर्म में आई थी, कादम्बरी बन करके कदम्ब वृक्ष के कोटर से निकली हुई स्पेशल जूस ड्रिंक्स। वो ड्रिंक्स का स्मेल तो दो माइल तक जाता था और टेस्ट का तो हम बोल ही नहीं सकते, फ्यूज उड़ जाएगा, क्या टेस्ट था उसका। और वो जब कदम्ब पेड़ से कादम्बरी के रूप में वारुणी जी जब प्रकट हुई, उनके रूप रंग रस और स्वाद से गंध से पागल हो गए सब लोग। श्री बलराम जी सबसे सामने गए, भर भर करके पिए, कंठाग्रत होकर के पी गए। सारे गोपिकाएं पिए, सारे बाकी जितने पशु पक्षी चिड़िया भ्रमर सब कोयल सब पी गए। पी करके वो उन्मत्त हो गए। बलराम जी तो आंख लाल लाल घूमने लगा नशे में चक्कर में। खूब डांस किए थे, खूब डांस किए, नाचे गाए, पसीना पसीना हो गया। ये बैसाख में तो ऐसे ही गर्मी होता है। बोले अब तो जल क्रीड़ा करना चाहिए, स्नान करना चाहिए। बाथरूम तो था नहीं पास में, हम लोग तो बाथरूम ही जानते हैं, तभी जमाना में ये सब तो नहीं होता था, टंकी फैंकी म्यूनसिपैलिटी। बाथरूम कहाँ नहाएंगे? जमुना स्नान करना है, शुद्ध शीतल जल जमुना जी। जमुना जी वहां पर नहीं था जहां पर बलराम जी ने डांस कर रहे थे। जमुना जी आपने गोवर्धन तलेटी में वहां बहता था। बलराम जी ने वहीं से ऑर्डर दिया, बोले जमुने कम here. Jamuna जी बोले ये रात अध में तीन बजे कौन मुझे बुला रहा है भाई मेरा नाम लेकर के। देखी, फोन उठाकर देखी, ऑनलाइन थे, देखी ये तो जेट का नंबर है, वीडियो कॉल था। देखी तो उनके आंख लाले लाल घूम रहा है। बोले बाप रे बाप, बिल्कुल लोडेड है, अभी जाना ठीक नहीं है, इसी हिसाब से थोड़ा गई नहीं। बलराम जी को गुस्सा आ गया, स्वेच्छाचारिणी मेरा बात नहीं मानती है, मैं बुला नहीं आती। अब क्रोधित होकर के आपने वेपन उठाए। उनके साथ तो दो ही वेपन रखते हैं, एक मुसल एक हल। कभी कभी मुसल का काम लेते हैं, कभी हल का काम लेते हैं। अब हल उठाए, बोले खींच करके चीर फाड़ करके तुझे पानी सब सुखाई डालूंगा, अब तेरा नाम निशान मिट जाएगा जमुना का, खंड इतने शतधा कर दूंगा तुझे, इतने भाग करके सब पानी खंड उठा करके लंगल को हल को डाल करके खींचने लगे, खींचने लगे। अरे बाप रे, उनका क्रोध मूर्ति उनके लंग हल को और को देख करके जमुना जी कंप्लीट डर गई, सरेंडर की, हाथ उठा कर पाही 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 मांग करके रखे मांग, बिल्कुल दौड़ पड़ी, आई, हाथ जोड़ के शरण में बोले आप जो कुछ, लेकिन हल पकड़ कर खींच लिए थे out of course, out of way में, इसलिए इस स्थान अभी भी आप जाएंगे ब्रज में वो स्थान है प्रसिद्ध, बलराम जी के एक सुंदर विग्रह है, लेकिन इस स्थान का नाम है एंचा दाऊ जी। एंचा, ब्रज में कोई खेचा नहीं कहते, उनकी भाषा ही टेढ़ा है। एंचा, एंचा मतलब जो खींच लाए थे, खींच करके जमुना को लाए थे, इसके नाम पड़ गया खेचा वाले दाऊ जी, जो खींचे लाए थे, हल लगाकर खींच लिए थे। आज भी जमुना जी उनके रूट परिवर्तन कर दी, इस गोवर्धन साइड में जाती थी, नंदगांव बरसाना होकर के वहीं बहती थी, अब रूट चेंज करके उस रामघाट की तरफ आ गई। ये बलराम जी के प्रभाव था, वो खींच करके कोर्स चेंज कर दिए, नदी का प्रवाह बदल दिए उसी क्षण, वही रात को। जमुना जी तो खूब डर गई थी, आ करके उनके लिए बहुत गिफ्ट भी लाई थी, बोले स्नान करेंगे उसके बाद गमछा वमछा तक कपड़ा वपड़ा तो नहीं लाए, टॉवल वगैरह सब लेकर आई थी, सब गिफ्ट दी उनको, तिलक पट्टा ये सब अलंकार, नीला वस्त्र, बहुत गिफ्ट, स्पेशल माला। जानते हैं कृष्ण बलराम माला पहनना बहुत पसंद करते हैं, तो माला बना करके लाई थी बलराम जी की प्रसन्न करने के लिए, उनके लिए वस्त्र और माला भगवती जमुना ने बना करके लाई थी, चुने हुए पुष्प का जो बलराम जी पसंद करते हैं, इस पुष्प का माला बनाकर लाई थी। बलराम जी अपने गोपियों के साथ बहुत खुश होकर के जमुना विहार किए, खूब नहाए, जल विहार किए और उठे तो ऑलरेडी जमुना जी रेडी कर रखे थी सब, बिल्कुल ड्रेसिंग टेबल सब रेडी था, तिलक तिलक किए, वस्त्र पहने। इस प्रकार प्रसन्नता। आज भी वो स्थान राम घाट है, जो हम भजन में गाए जय जय राम घाट रोहिणी नंदन, वही राम घाट के नाम से प्रसिद्ध है। हम्म, खिलन वन से थोड़ा आगे है जमुना जी की तरफ। तो यहाँ पर भगवान ने अपने नाग कन्यागणों के साथ में, अपने गोपियों के साथ में अब रासलीला भी किए थे, और वो रासलीला किए थे उनको प्रसन्न किए, क्योंकि वो रास में भाग नहीं लिए थे, जो उनके लिए रासलीला किए। जो लोग रास में भाग लिए थे कृष्ण के साथ में, उनके सामने केवल उनको संग दे करके जस्ट बाय his association रास का ही सुख उनको प्रदान कर दिए, उनके सामने बैठ करके ही कैन do that okay. इस प्रकार के पूरे ब्रज के गोप गोपी, बड़े बूढ़े छोटे, पशु पक्षी, लता पता सभी को परम शांति, सांत्वना, आश्वासन, सुखी करके दो महीना उनके साथ बिता करके बलराम फिर वापस द्वारका गए। ये बलराम जी की टूर था।
टू मंथ्स टूर था वृंदावन के लिए। हम लोग तो टू मंथ्स के लिए जाते ही नहीं, दो दिन तीन दिन बहुत हो गया फिर चलो। लेकिन बलराम जी दो महीना लगे गए थे और संपूर्ण ब्रज को चेंज ही कर दिए, अलग ही कर दिए। कृष्ण की जो एब्सेंस फील कर रहे थे उसको पूरा कर दिए। ये Sri Balaram जी के प्रभाव है, उनके पराक्रम उनके है, वही कर सकते हैं। इसीलिए श्री भगवान ने उनको ही भेजे थे और वो जा करके ब्रज में इस प्रकार के आज की रास रजनी में रास लीला करके और संग दे करके बातें आदि करके सभी को अंदर से बाहर से परम सुख सांत्वना शांत करके फिर आए थे। ये बलराम जी की ब्रज यात्रा भागवत में वर्णित है, बड़े प्रसिद्ध है, जो आज की विशेष तिथि में हुआ था। तो रास बिहारी जी सुन रहे हैं, उनके याद आता होगा कि हम भी इसे किए थे, है ना। उनके प्रसन्नता के लिए आज की तिथि में श्री श्री राधा रास बिहारी गोवर्धन जी बैठे हैं, ललिता विशाखा भी हैं, उनके श्री चरण में हम सभी दास दासी यही प्रार्थना करना चाहिए हृदय से, हृदयांजलि, ये अंजलि देख करके उनके चरण में हृदय से डाल करके, बाहर से फूल नहीं डालना, हार्ट को ही डालना, उनके चरण में डाल करके प्रार्थना करना, हे श्री श्री राधा रास बिहारी, हे श्री गिरिराज जी, ललिता विशाखा जी, आप ऐसे कुछ कृपा किए कि कभी आपके कृपा से हमारा पास भी ये समर्थ हो तो कि हम भी कभी ऐसे आशा करें, कभी आप भी आकर के हमको इसे सांत्वना, ऐसे सुख प्रदान करें। श्री राधा रास बिहारी जी की जय, आप सबकी जय। यस।
Hare Krishna. बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत धन्यवाद महाराज का अपने मन से ये कथा कहने के लिए। मैं भक्तों से पूछ रहा हूँ, कितने लोग बॉम्बे में थे और कितने लोग वृंदावन में थे अभी? तहे दिल से हो, हाथ उठाओ। आप लोगों से पूछ रहा हूँ, ये कथा में बॉम्बे में थे कि मुंबई वृंदावन में थे? जय हो। तो देखो हमारा क्या भाग्य है, और महाराज आज ही इस समय इस समय, इस समय उप-, उपस्थित रहना और ये बताना। अभी भी दो दिन पहले महाराज का लेक्चर सुना रोहिणी में, अमोघ लीला प्रभु ने बड़े जोर से कहा था कि रास लीला के ऊपर ही लेक्चर करना है।
लेकिन महाराज ने कुछ और ही बातें, वहाँ मैं पूरा लेक्चर सुना, और ही कुछ बातें बताई, लेकिन अहो भाग्य हमारा, आज ये सुनने के लिए अहो भाग्य, कितना सुंदर लगा। पता नहीं महाराज का हृदय कैसे, वो महाराज कैसे सुनेंगे तो उनको लगेगा कि मैं क्या बोला, वो आसन पे बैठ के मैं क्या बोला, कोई कोई बात कैसी कैसी बताई। ये बात आश्चर्य की बात है और हम भाग्यवान जीवों के लिए ये बहुत ही बड़ा भाग्य है, रियली भाग्य है आज का दिन जो हमें इस बात का अनुभव हुआ, प्रेम हुआ। Hare Krishna तो महाराज के लिए एक बार जोर बार Hare Krishna बोलिए। Hare Krishna Hare Krishna कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हम महाराज से करबंद विनती करते हैं कि ऐसे बार बार आए और ब्रज को लेके आए साथ में, सिंपल भाषा में, भोली भाषा में, गांव की भाषा में ये सारी बातें हमको समझाए। Hare Krishna.
बलराम जी हमेशा कृष्ण के साथ में रहते थे। अम्मा जसोदा भी बलराम को कहती थी कि कृष्ण के साथ में जाना बड़ा नटखट है, इसको संभालना। कोई कोई लीला में कृष्ण अकेले भाग जाते थे। एक कालिय मर्दन करना था तो अकेले चुप्पे भाग गए कि बलराम रहेंगे तो कालिय दह में तो जाने नहीं देंगे। बलराम के अनुपस्थिति उनको छोड़कर चोरी से कालिय मर्दन करना था तो चले गए थे। या रास नृत्य में बलराम जी को साथ नहीं लिए, कोई कोई लीला में साथ नहीं बलराम जी।
बलराम जी थे कालिया लीला में, जो अघासुर लीला में, रास लीला में भी बलराम जी थे। आप गोवर्धन को परिक्रमा करेंगे, देखेंगे यहाँ एक स्थान है लुक लुक दाऊ जी। उसका मतलब क्या है? रास को देख रहे थे, लुकी लुकी छिप छिप कर देख रहे थे। सामने जाने से गोपियों को थोड़ा शर्म लगेगा, इसलिए छिप करके देख रहे थे। और जहाँ कालिया दमन और अघासुर की बात कहते हैं कि वे स्वयं सर्पराज हैं, शेष हैं। वो जब एचओडी बैठेंगे उनके सामने छोटे छोटे बालक कैसे रोल करेंगे, ड्रामा कैसे करेंगे? तो कालिया ने पहले से मेल भेजा था, अघासुर ने मेल भेजा, सर प्लीज आप नहीं आना, आपके सामने हमारा बोली चलेगा नहीं, बंद हो जाएगा। तो इसलिए बलराम जी ने बोले कृष्ण तुम जा, नहीं तो ड्रामा हो नहीं पाएगा ना हो। तो उन्होंने अपने नक्षत्र पूजा के नाम से रह गए, लेकिन गए थे कालिया लीला पर, भगवान नहीं जाके तो बचाएगा कौन ब्रजवासियों को, तो सब डूब जाते उस दिन। वो भी गए थे, इसलिए नहीं, नहीं गए थे।
ओके ओके, और कोई प्रश्न नहीं? श्री श्री राधा रास बिहारी भगवान की, श्री श्री सीताराम लक्ष्मण हनुमान की, श्री श्री निताय गौर सुंदर की, श्रील प्रभुपाद की।